Hello friends, welcome to Krishna creation. आज मैं आपको प्रिंसेस कट में 34 साइज़ की पेपर कटिंग करना बताऊंगी। तो उसके लिए मेज़रमेंट यहाँ इस तरह से है। ये देखिए, जो लेंथ है यहाँ पर वो है 14 इंच, चेस्ट यहाँ पर हम बना रहे हैं 34 इंच के लिए, कमर वेस्ट राउंड इसमें है 30, शोल्डर यहाँ पर है 14 और आर्म होल है 14.5, फ्रंट नेक मैं लूँगी 6 इंच का, बैक नेक लूँगी 9.5 इंच का और बस पॉइंट इसमें आएगा 10 इंच का। तो अब हम इससे यहाँ पर मार्किंग करते हैं। सबसे पहले आपको निशान लेना है लेंथ का। ये देखिए, लेंथ हमारे पास है 14 इंच, तो मैं उसका मैं 1 इंच प्लस करूँगी और लूँगी 15 इंच पर। लेंथ के बाद हम निशान लेंगे शोल्डर के लिए। तो यहाँ पर शोल्डर 14 है, लेकिन ये 34 साइज़ है, इसमें हम 5.5 इंच के शोल्डर लेंगे और यहाँ से आर्म होल भी हम लेंगे 5.5 इंच। इसके बाद चेस्ट का फोर्थ पार्ट आपको लेना है, तो ये आएगा 8.5 और 8.5 के बाद आपको इसमें मार्जिन रखना है 1.5 इंच का। अगर आप बॉडी से मेज़रमेंट ले रहे हैं तो आप यहाँ जो चेस्ट के मेज़रमेंट है उसमें हाफ इंच एक्स्ट्रा रखें। अब यहाँ पर मैं वेस्ट का मेज़रमेंट लूँगी तो यहाँ आ जाएगा 7.5 और उसमें 1 इंच आएगा डाट का और 1.5 इंच आएगा मार्जिन का। तो साइड के दोनों निशानों को हम मिला लेते हैं। अब यहाँ पर बैक की डाट होती है उसे इसके सेंटर में ले लेते हैं और यहाँ पर आपको एक 5 इंच लंबी 1 इंच की डाट लेनी है। अब आप आ जाते हैं ऊपर, यहाँ पर हमको लेना है नेक। आप यहाँ पर अपने हिसाब से नेक की डीपनेस ले सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर ऑलरेडी शोल्डर को कम किया हुआ है। यहाँ पर मैंने सिर्फ 5.5 के शोल्डर लिए हैं, इसलिए यहाँ पर आपके शोल्डर डाउन नहीं होंगे। तो आप नेक की गहराई अपने हिसाब से ले लें। नेक यहाँ पर मैं ले रही हूँ 2.5 इंच का और देखिए ये 3 इंच के शोल्डर हैं जो बनने के बाद रह जाएंगे 2 इंच के। 2.5 इंच का हमने यहाँ पर नेक लिया है और उसके बाद यहाँ पर 9.5 इंच का मैं नेक बनाऊंगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने बैक का नेक ले लिया है और आर्म होल पर हम 3 इंच का इस तरह से निशान लगाएंगे और इसे यहाँ पर इससे मिला देंगे। आप अगर इसमें कोई दिक्कत हो तो आप यहाँ पर इस तरह से फ्रेंच कर्व रखकर भी मिला सकते हैं। अब देखिए शोल्डर डाउन में जब डीप नेक होता है ना, तो हम हल्का सा इस साइड इसे डाउन करते हैं और अगर आपका कॉलर का नेक हो तो आपको इसे जैसे हम शोल्डर डाउन करते हैं ना, शोल्डर की शेप में ही डाउन किया जाता है, लेकिन जब डीप नेक होता है तो यहाँ पर इस तरह से करते हैं। तो अगर आपके शोल्डर डाउन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है आपको, तो आप यहाँ पर नेक की ब्रॉडनेस कम लीजिए।
इस तरह से मेरा बैक पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने बैक का पीस कट कर लिया है और अब आपको फ्रंट का पीस निकालने के लिए इसे सेम ड्रॉ करना है। तो मैंने यहाँ पर बैक का पीस सेम ड्रॉ कर लिया है। अब हम इसमें फ्रंट के लिए जो चेंजेस करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो आप लेंथ में यहाँ एक इंच इसे बढ़ा लीजिए। उसके बाद अब आपको चेंज करना है यहाँ। अब मैं यहाँ नेक ले लेती हूँ। नेक मैं ले रही हूँ सिक्स इंच का। तो जैसा भी आपको नेक में शेप लगाना हो उस तरह से आप यहाँ शेप लगा लें। अब हमको आर्म होल में हल्का सा चेंज करना रहता है फ्रंट के लिए। तो देखिए यहाँ पर 1.5 इंच तो ये मार्जिन है। इसके बाद आपको इस तरह से फ्रंट की शेप लगानी है। तो देखिए अब हम इसका बस पॉइंट लेंगे किस तरह से। जो चेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट निकालिए, आएगा 8.5। उसमें हम वन इंच ऐड करेंगे तो आएगा 9.5 और यहाँ से हाफ इंच सिलाई में जाएगा, यानी ये आ जाएगा 10 इंच। तो 10 इंच पर इसका आएगा बस्ट पॉइंट। अब यहाँ से इसको लेना है आपको 3.5 या 3.4, क्योंकि 34 चेस्ट है उसका दसवां भाग आपको यहाँ से लेना है। ये आ गया इसका बस्ट पॉइंट। अब इसे हम इस तरह से नीचे मिलाएंगे तो नीचे सीधा नहीं करते हुए हम इसे हल्का सा तिरछा लेते हैं। अब इसे आपको इस पॉइंट पर मिलाना है, या तो आप इसे हाथ से मिला लें या जो फ्रेंच कर्व है ना उससे भी आप इसे इस तरह से इजीली मिला सकते हैं। देखिए अब यहाँ पर बात आती है डार्ट की। तो आपको डार्ट कितनी लेनी है? डार्ट लेनी है मुझे दो इंच की, क्योंकि इसका जो वेस्ट राउंड है और इसका जो चेस्ट है उसमें चार इंच का अंतर है उसमें, तो दो दो इंच की हम डार्ट लगाएंगे। अगर आपका बस्ट का साइज़ ज़्यादा है, क्योंकि कई लोग मुझे कमेंट करते हैं कि हमारा princess cut में पफ नहीं आता है अच्छे से, तो आप यहाँ पर थ्री इंच की डार्ट भी ले सकते हैं। ज़्यादातर जो 36, 38, 40 वाले होते हैं ना, उनको थ्री इंच की ही डार्ट लेनी चाहिए और उसके बाद आप उसे डार्ट को बढ़ा भी सकते हैं बड़े साइज़ में। तो यहाँ पर दो इंच की हमने ये डार्ट ले ली है। आप यहाँ पर सबसे पहले वेस्ट का निशान लगा लें किस तरह से। थर्टी साइज़ है वेस्ट राउंड, उसका फोर्थ पार्ट हुआ सेवन पॉइंट फाइव, ये निशान लगा लिया। उसके बाद हमको लगानी है दो इंच की डार्ट, ये लगा लिया। अब इस डार्ट को सिलने में कपड़ा जाएगा तो वन इंच हमने ये एक्स्ट्रा ले लिया, क्योंकि हाफ हाफ इंच दोनों साइड से जाएगा ना, या कटिंग होगी तो। उसके बाद आपको वन पॉइंट फाइव इंच का मार्जिन लेना है। तो फाइनल आपकी जो वेस्ट आएगी ना वो इतनी आएगी। अब यहाँ से यहाँ मिलाना है तो देखिए यहाँ पर भी कट होगा, तो एक इंच कपड़ा आपको यहाँ लेना है। अब आप इन दोनों निशानों को मिला लीजिए। तो इस तरह से आप princess cut को बहुत ही इजी तरीके से बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ वाला निशान भी मैं इसे यहाँ पर मिला देती हूँ और उसके बाद आप इसे अच्छे से हाथ से ना इस तरह से आप इसमें फिनिशिंग कर लें। अब देखिए यहाँ पर आपकी लेंथ बढ़ जाएगी। जब आप दोनों को जॉइंट करेंगे ना, आप दोनों को जॉइंट करेंगे तो यहाँ पर आपकी लेंथ बढ़ जाती है। उसके लिए आपको क्या करना है कि यहाँ का जो निशान है उसे इस वाले पॉइंट पर ही हम मिला देंगे।
और यहाँ पर आधा, एक इंच लेंथ बढ़ाई है ना, लेकिन हाफ इंच, आधा इंच हम यहाँ पर करेंगे। अब इससे क्या होता है कि जब आप फिटिंग करेंगे ना तो आपके ये दोनों पीस यहाँ पर बराबर आएंगे। फ्रंट पीस इस तरह कट होगा। ये है थर्टी फोर साइज़ के लिए। अब मैं इसकी भी कटिंग करके आपको बताती हूँ। देखिए, अगर आपको शोल्डर डाउन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो ना तो आप यहाँ पर जो गले की ब्रॉडनेस होती है ना वो ज़्यादा नहीं दें, जितनी यहाँ है उतनी ही यहाँ रखें। कई बार क्या होता है, यहाँ से हम ज़्यादा कर लेते हैं एकदम चौड़ा सा, तब भी हमारे शोल्डर पीछे की साइड गिरते हैं। तो इस तरह से ये 34 साइज़ की मैंने पेपर कटिंग आपको बताई है। अगर आप कपड़े पर कट करें तो आप सेम इसी तरह से कट कर सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें पूरा मार्जिन ले लिया है इधर का भी। बस आपको देखना है कि आपको फ्रंट ओपन बनाना है या बैक ओपन। अगर आपको बैक ओपन बनाना है तो यहाँ पर आप एक सेंटीमीटर का मार्जिन ले लें। अगर आपको फ्रंट ओपन बनाना है तो आप यहाँ पर एक सेंटीमीटर का मार्जिन ले लें बस। और इसके अलावा आपको सेम इसी तरह से डायरेक्ट कपड़ा भी आप कट कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी के साथ इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।